हेलो दोस्तों, NCERT SOLUTION में आप सभी का स्वागत है। आज के इस सेशन में हम बात करेंगे NCERT के CLASS 10TH MATHEMATICS के SOLUTION के बारे में। आज का जो हमारा टॉपिक है वह है pair of a linear equation in a two variables, जो कि CLASS 10 का Chapter 3 है। पिछले वाला वीडियो में हम बात कर चुके थे Exercise 3.1 के बारे में, उस वीडियो का लिंक इसके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वह है Exercise 3.2। ओके, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं, क्या from the pair of a linear equation in two in in the following problems and find their solution graphically. तो हमें जो भी बनाना है वो ग्राफिकली बनाना है, मतलब ग्राफ पे दिखाना है, ठीक है। तो पहला कह रहा है, इसका फर्स्ट पार्ट करते हैं, 10 student of a class 10th took part in a mathematics quiz if the number of girls is 4 more than the number of boys. मतलब जो भी बॉयज़ का नंबर है उससे गर्ल्स क्या है, 4 अधिक है, ठीक है। Find the number of boys and girls who took part in the quiz, ठीक है। SOLUTION देखते हैं। SOLUTION फर्स्ट क्या देखते हैं, let the number of girls be the x and number of boy y. According the question the algebraic representation x plus y equal to 10, okay, uh, x minus y equal to 4. For x plus y equal to जो 10 हुआ, ठीक है, यहाँ से हम x की वैल्यू निकाल लें, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं कि यहाँ पे हम y की वैल्यू वेरी कराते हैं, ठीक है। मतलब y की वैल्यू 1 रखेंगे तो क्या आएगा, y की वैल्यू 2 रखेंगे तो क्या आएगा, y की वैल्यू 3 रखेंगे तो क्या आएगा, y की वैल्यू 4 रखेंगे तो x की वैल्यू क्या आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे 5 से स्टार्टिंग किया है, तो y की वैल्यू अगर 5 रखते हैं तो x की वैल्यू भी 5 आएगा, y की वैल्यू 6 रखें तो x की वैल्यू 4 आएगा, और y की वैल्यू अगर 4 रखते हैं तो x की वैल्यू क्या आएगी, 6 आएगी, ठीक है। वो हमारे फर्स्ट इक्वेशन से निकला है, ठीक है। और अब हम क्या करेंगे, सेकेंड इक्वेशन से निकालेंगे। सेकेंड इक्वेशन से क्या निकला, for x minus y equal to 4, तो x equal to 4 plus y. तो अगर y की वैल्यू हम वेरी कराते हैं, या तो 1 रखो, या तो 0 रखो, या तो 2 रखो, या तो 3 रखो, मतलब कुछ भी नंबर रख सकते हैं, ठीक है, आपकी मर्जी। तो अगर y की वैल्यू हमने 1 रखा है तो x की वैल्यू 5 आ गई, y की वैल्यू 0 रखा तो x की वैल्यू 4, y की वैल्यू माइनस वन तो x की वैल्यू प्लस का 3 आ गया। तो hence the graphic representation follows, मतलब इस दोनों वैल्यू को, मतलब ये जो हमारा दोनों टेबल निकला है इसको हमको ग्राफ पे दिखाना है, ठीक है। तो ग्राफ पे कैसे दिखाया देखिए, आ, पहले तो इसको हम जूम कर लेते हैं, ओके। आ, ये देखिए ये मेरा एक्स एक्सिस है प्लस डायरेक्शन का, ये वाई एक्सिस है प्लस डायरेक्शन का, ये एक्स एक्सिस माइनस, और ये एक्स वाई एक्सिस आपका वाई डैश है, ये एक्स डैश है, ठीक है। ये माइनस, ये माइनस, ये प्लस और ये प्लस, ठीक है।
ये देखिए पॉइंट, पहला बात तो हम पॉइंट की बात करें, ये देखिए क्या है, एक्स वाई फाइव है तो एक्स भी फाइव है। तो इसमें देखते हैं अगर वाई फाइव होता है, वाई प्लस में था, ये वाई फाइव है, ओके, इस वाई फाइव पे देखिए एक्स क्या है, फाइव है, ठीक है। तो ऐसे हमें क्या करना है, इस पॉइंट को रिप्रेजेंट करना है किस पे, इस ग्राफ पे, ठीक है। और ऐसे ही इस वाले में देख लेते हैं, पहला क्या है, वाई वन है तो एक्स कितना है, फाइव, वाई वन मतलब ये वाई वन है, तो देखिए Y one, Y one positive है, ठीक है, तो वाई वन है तो देखिए इस पॉइंट पे जो है वाई वन है और एक्स क्या है, फाइव है, इस पॉइंट पे देखिए। तो ये क्या करना है, इसको रिप्रेजेंट करना है ग्राफ पे। तो सबसे बढ़िया तरीका है कि आप एक ग्राफ पेपर लाइए, ठीक है, इसके साथ जितने पॉइंट दिए इस पे क्या करिए, कट कराइए, कोई दिक्कत नहीं। ये वाला इक्वेशन तुम्हारा एक्स प्लस वाई कहलाता है और ये वाला इक्वेशन एक्स माइनस वाई, मतलब x plus y equal to ten और ये x minus y equal to four, ठीक है। ऐसे देखिए क्या लिखा है, from the figure it can be observe that line intersect each other at the point seven comma three. कहाँ इंटरसेक्ट कर रहा है, ये देखिए, ये जो लाइन इंटरसेक्ट कर रहा है, मतलब दोनों लाइनें जहाँ कट कर रही हैं, इस पॉइंट को ऑब्जर्व किया गया है, वो क्या निकला है, सेवन कॉमा थ्री निकला है। तो therefore the number of girls and boys in the class और आर एक्स एंड थ्री रिस्पेक्टिवली। जो हमने एक्स माना था वो गर्ल्स के लिए माना था और जो वाई माना था वो बॉयज़ के लिए माना था, ठीक है। इसमें अब सेकेंड पार्ट जो दे रखा है, इसमें हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। कैसे देखिए, let the cost of the one pencil, हमने एक पेंसिल का जो प्राइस माना, हमने क्या माना, एक्स रुपीज माना, ठीक है। And the cost of the one pen, और जो एक पेन का जो प्राइस हमने माना वाई, ठीक है। According to the question the algebraic representation is five x plus seven i equal to fifty. शायद क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहा है, हमने क्वेश्चन तो पढ़ा नहीं बच्चों, क्वेश्चन में कह रहा है कि फाइव पेंसिल और सेवन पेन्स, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में पढ़ लेते हैं एक बार, five pencil and seven pens together cost of the fifty, मतलब पांच पेंसिल और सेवन पेन का जो प्राइस है वो फिफ्टी रुपीज़ है। Whereas seven pencil and five pens together cost R S forty six, find the cost of the one pencil that of the one pen. मतलब एक, एक पेंसिल और एक पेन का प्राइस हमें क्या करना है, ज्ञात करना है, ठीक है। तो सॉल्यूशन को देखते हैं इसके। देखिए तो हमने मान लिया कि जो एक पेंसिल का जो प्राइस है वो एक्स है और एक पेन का जो प्राइस है वो वाई है। According to question five pen और फाइव पेंसिल का जो प्राइस है, सॉरी फाइव पेंसिल और फाइव पेन का जो प्राइस है वो फिफ्टी रुपीज़ है, okay. Seven pen, seven pencil और फाइव पेन का जो प्राइस है वो फोर्टी सिक्स रुपीज़ है। तो अगर पहले वाले की बात करें तो वहाँ से हमने एक्स की वैल्यू निकाली। हमने क्या क्या करते हैं, इसमें एक्स की वैल्यू निकाले तो वाई को वेरीज कराएंगे। वेरीज का मतलब वाई की वैल्यू या तो वन रख सकते हो आप, या तो जीरो रखो, या तो टू रखो, या तो थ्री रखो, या तो फोर रखो, या तो फाइव रखो, ठीक है बच्चों।
तो इसमें y equal to five रखा गया है, ठीक है। तो x की वैल्यू अगर y equal to इसमें फाइव रखोगे तो फाइव सेवन या थर्टी फाइव, तो फिफ्टी में से थर्टी फाइव करा तो फिफ्टीन आया, फिर फाइव से डिवाइड हो गया तो कितना आ गया, थ्री आ गया। कितना आ गया आपका, थ्री आ गया। देखिए y की वैल्यू थ्री, फिर y equal to हमने जीरो रखा तो x की वैल्यू कितनी आ गई, टेन आ गई। फिर y की वैल्यू टेन रखा तो x की वैल्यू माइनस का फोर, मतलब y की जो वैल्यू है हम या तो एक कम या तो ज़्यादा, मतलब बढ़ाते रहते हैं या तो घटा के कुछ वैल्यू कुछ भी आप रख सकते हो। एक्स वाई इक्वल टू आप वन भी रख सकते हो, दो भी रख सकते हो, थ्री भी रख सकते हो, ठीक है। ऐसे ही हम दूसरे वाले क्वेश्चन से x की वैल्यू निकाल ली, x equal to forty six minus five y by seven. यहाँ की भी y की वैल्यू आप वेरी कराए, या तो आप वन रखो या तो टू रखो या थ्री रखो या तो जीरो भी रख सकते हो, या तो माइनस में वन या तो माइनस में टू। इसमें हमने माइनस टू रखा है तो एट की वैल्यू जो आई, सॉरी माइनस टू रखा तो x की जो वैल्यू आई एट आई। जब y equal to five रखा तो x की वैल्यू थ्री आई, और जब y equal to twelve रखा तो x की वैल्यू कितनी आई, माइनस का टू आया। ठीक, इस चीज़ को हमने ग्राफ पे क्या किया, रिप्रेजेंट किया। कैसे किया गया रिप्रेजेंट, देखिए, hence the graphic representation is as follows, ठीक है। तो इस पॉइंट को सबसे पहले तो हमको एक्स एक्सिस का प्लस उस पॉइंट अगर थ्री कॉमा आपका फाइव दे रखा है तो आपको देखना है कि कैसे निकालना है, ठीक है। या तो कुछ भी लेते हैं, या तो ले लेते हैं हम आपका कोई भी point minus two comma twelve, ठीक है। तो जो ये एक्स एक्सिस से माइनस का टू है और वाई एक्सिस क्या है, प्लस का ट्वेल्व, तो एक्स एक्सिस माइनस का टू ये वाला पॉइंट है और वाई एक्सिस माइनस का ट्वेल्व प्लस का ट्वेल्व ये है, तो ये जो पॉइंट कहलाएगा ये मेरा कौन सा पॉइंट कहलाएगा, माइनस टू कॉमा ट्वेल्व। ऐसे ही माइनस का फोर बाई टेन ले लेते हैं, तो माइनस का जब फोर बाई टेन लेंगे तो x क्या है, माइनस का फोर है, तो ये जो लाइन कहलाएगा माइनस का फोर, और ये जो टेन है y, मतलब ये वाला आपकी वैल्यू टेन, तो ये वाला जो पॉइंट कहलाएगा ये क्या कहलाएगा, माइनस का फोर कॉमा टेन, ठीक है। पूरी लाइन मिलने के बाद पहले x प्लस वाई वाला जो भी आपका इक्वेशन है, क्या कौन सा इक्वेशन देख लेते हैं, five x plus seven y, ये वाला इक्वेशन को पहले ग्राफ पे दिखा लोगे आप, और दिखाने के बाद क्या करोगे इसको, फिर वो लाइन से पूरा डिजिट मिलाने के बाद देखते हैं, देखिए इस पूरे को मिलाने के बाद इस पूरे पॉइंट को, तो ये इक्वेशन कहलाएगा five x plus seven y equal to fifty, ठीक है। और ये जो इक्वेशन कहलाएगा seven x plus five y equal to forty six, ठीक है। तो from the figure it can be observe that this line intersect, ये दोनों लाइनें जहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं तो ये थ्री कॉमा फाइव कहलाया। देयरफॉर द कॉस्ट पेंसिल और पेन जो प्राइस निकला वो थ्री एंड फाइव निकला, ठीक है बच्चों। अब हम क्वेश्चन नंबर टू के बारे में चल बात करते हैं। On comparing the ratio A upon A2 comma B upon B2 and C upon, uh, C1 upon C2, find out whether the line representing the following pair of linear equation at a point are parallel or coincident, sorry coincident, ठीक है। क्या होता है, ये इक्वेशन दे रखे हैं, इसको हमें दिखाना है कि ये पैरेलल या तो कोइंसिडेंट है, कोइंसिडेंट है, ठीक है। ये तीन इक्वेशन दे रखा है, ठीक है। तो जो इसकी जनरल फॉर्म होता है वो होता है A A X plus B Y plus C equal to zero. तो अगर पहले के लिए बात करें तो हम A one X, A one X, B one Y plus C one मान सकते हैं, ठीक है। और दूसरे के लिए आप A two X plus B two Y plus C two मान सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पहले वाले को पहले से कंपेयर करेंगे, इस वाले इक्वेशन से इससे कंपेयर करेंगे, तो हमारा ए वन, बी वन और सी वन की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो देखो ए वन की जगह पे फाइव आ गया और बी वन की जगह पे माइनस का फोर और सी वन की जगह पे एट आ गया, ठीक। अब इस वाले इक्वेशन को इस इक्वेशन से क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे। तो ए टू इक्वल टू क्या आ गया, सेवन आ गया, और B two equal to six आ गया, और यहाँ पे C two equal to minus का नाइन। ये वैल्यू हमने निकाल लिया, A one B one, A one B one C one A two B two C two, ठीक है। तो पहले हमें इसमें क्या निकालना है, A one upon A two निकालना है। क्या निकालना है, A one upon A two निकाल लिया, कितना आया five by seven. A one की जो वैल्यू वो रख दिया और ए टू की जो वैल्यू है वो रख दिया। तो A one by A two five by seven आया, B one by B two minus minus का four by six cancel out किया तो माइनस का टू बाई थ्री आ गया, ठीक है। तो since A A one upon A two does not equal B one upon B two, तो हेंस द लाइन रिप्रेजेंटिंग, तो अगर A one upon A two मतलब ये दोनों वैल्यू आपस में बराबर नहीं है तो ये लाइन क्या होगा, B one upon B two नहीं है तो ये जो लाइन होगा वो यूनिक SOLUTION बनाएगा। कैसा बनाएगा, यूनिक SOLUTION बनाएगा, ठीक है बच्चों। आ, उसके बाद सेकेंड जो है, सेकेंड जो क्वेश्चन है वो क्या है, three X plus three Y plus twelve equal to zero. ये दो इक्वेशन दे रखा है, सिंपल सी बात, उन दो इक्वेशनों को इससे क्या करेंगे हम लोग, कंपेयर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, फिर हम वही A one A two B one B two C one C two की वैल्यू निकालेंगे। तो सेम पहले वाले को पहले से कंपेयर किया, दूसरे वाले को दूसरे से कंपेयर किया। तो यहाँ पे ए वन बी वन और C one A two B two C two की वैल्यू फाइंड कर लिया हमने, ठीक है। फिर हमने क्या निकाला, A one by A two B one by B two और C one by C two निकाल लिया, ठीक है। देखिए यहाँ पे तीनों चीज़ निकल गई, देखिए, और तीनों की वैल्यू क्या है, सेम है। जब तीनों की वैल्यू सेम है तो अगर क्या होता है, A one by A two equal to B one by B two equal to C one by C two होता है, तो वहाँ पे कोइंसिडेंट होता है, ठीक है। इनफाइनाइट पॉसिबल SOLUTION हो सकते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो क्या कहलाता है, कोइंसिडेंट कहलाता है, ठीक है बच्चों। आ, ऐसे ही क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करें, इसकी मतलब सेकेंड क्वेश्चन नंबर सेकेंड का थर्ड पार्ट कैसा है, देखिए इसमें भी क्या दे रखा है, दो इक्वेशन दे रखा है। इन दो इक्वेशनों को, इस दो इक्वेशनों को क्या करेंगे हम लोग, कंपेयर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से हम A one A two B one B two and C one C two की वैल्यू फाइंड आउट कर लिया, ठीक है। उसके बाद हमने क्या निकालना है, A one by A two, B one by B two and C one by C two, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, अगर दो चीज़ दो वैल्यू बराबर है और तीसरा आपस में बराबर नहीं है तो वो दोनों इक्वेशन आपस में एक दूसरे क्या होंगे, पैरेलल होंगे, ठीक है। तो यहाँ चीज़ याद याद रखने वाली चीज़ है, या तो आपका A one by A two does not equal B one by B two does not equal, मतलब तीनों वैल्यू या तो आपस में इक्वल होंगे या तो नहीं होंगे। देखिए तीनों इक्वल नहीं है, या तो आपका दो इक्वल होगा तीसरा इक्वल नहीं होगा, ठीक है, और चौथा पूरे इक्वल होंगे, ठीक है। तो यही दो तीन कंडीशंस होते हैं जो आपको पहले जानना है, उसके बाद इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन नंबर थर्ड है, इसमें क्या निकालना है बच्चों देख लेते हैं। On comparing the ratio A one upon A two, देखिए इसमें भी A one upon A two निकालना है, रेशियो निकालना है, and B one upon B two and C one upon C two ratio निकालना है, और बताना है कि इस इक्वेशन से, ये जो इक्वेशन दे रखे हैं इससे बताना है कि ये कौन सी कंसिस्टेंट है कि इनकंसिस्टेंट है, ठीक है बच्चों। तो फर्स्ट सेकेंड थर्ड, मतलब ये तीन तीन इक्वेशन दे रखा है, ठीक है। इसके बीच हमें बताना है कि ये क्या है, कंसिस्टेंट है या तो इनकंसिस्टेंट है, ठीक है। तो हम इसका क्वेश्चन पहला पार्ट देखते हैं कैसे सॉल्व करते हैं। इसका जो पहला पार्ट है आपका, देखिए three x plus two y equal to five और two x minus three y equal to seven. तो पहले सिंपल सी बात आपको अभी बताया, A one x plus B one y plus C one equal to zero, ठीक है। और यहाँ पे A two x plus B two y plus C two equal to zero. इस वाले इक्वेशन को इससे कंपेयर किया, इस वाले को इससे कंपेयर किया, ठीक है। यहाँ पे A one A two B one B two C one C two की वैल्यू क्या की, फाइंड की। उसके बाद रेशियो निकाला किसका, A one by A two का, जो कितना निकला three by two. B one by B two का जो रेशियो निकला कितना निकला, माइनस का two by three. C one by C two का जो रेशियो निकला कितना निकला, फाइव बाई सेवन, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए A one upon A two does not equal B one upon B two, मतलब जब ये इक्वल नहीं होंगे, जब ये आपस में एक दूसरे के इक्वल नहीं होंगे तो वहाँ पे होगा कंसिस्टेंट, क्या होगा, कंसिस्टेंट होगा, ठीक है बच्चों। इतना याद रखिए बस चीज़ें। अब देखिए सेकेंड पॉइंट, सेकेंड पॉइंट में कह रहा है कि यहाँ पे बच्चों two x minus three y equal to eight, four x minus six y equal to nine, यहाँ भी इक्वेशन दे रखा है, इसका भी कंपेयर इसी से करेंगे। A one x plus B one y plus C one equal to zero, A two x plus B two y plus C two equal to zero. इस पहले वाले को पहले से कंपेयर किया, दूसरे वाले को दूसरे से कंपेयर किया। तो यहाँ पे A one B one and C one, A two B two and C two की वैल्यू फाइंड कर लिया। उसके बाद हमने A one by A two का रेशियो निकाल लिया, टू बाई फोर मतलब one by two, B one by B two का रेशियो निकालते हैं बी वन बाई टू, और C one by C two का मतलब एट बाई नाइन। तो यहाँ देखिए दो वैल्यू इक्वल है और तीसरी क्या है, अनइक्वल है, तो ये क्या कहलाएगा, इनकंसिस्टेंट कहलाएगा, इनकंसिस्टेंट। और ये जो लाइन लीनियर इक्वेशन दिया गया वो क्या दिया गया है, पैरेलल दिया गया है, ठीक है। अभी पिछले वाले वीडियो में हम, पिछले वाले क्वेश्चन में हमने करा था कि पैरेलल कौन सा होता है, ठीक है, आ, आपका ये उसमें कंसिस्टेंट क्या होता है, ये भी पढ़ा हम लोगों ने, ठीक है। थर्ड पार्ट जो है इसमें देखिए बच्चों, इसमें भी क्वेश्चन दे रहा है, देखिए three by two x plus five by three y equal to seven, पहला इक्वेशन। दूसरा nine x minus ten y equal to fourteen. डरने वाली बात नहीं है कि यहाँ पे अपॉन में वैल्यू दी गई है, तो पहले आप इक्वेशन को कंपेयर करेंगे, ए एक्स प्लस स्टैंडर्ड जो इक्वेशन है b y plus c equal to zero, इससे आप कंपेयर करोगे तो यहाँ पे a one a two b one b two c one c two की वैल्यू फाइंड होगी, ठीक है। फिर a one by a two का रेशियो निकाल लिया, फिर b one by b two का रेशियो निकाल लिया, फिर c one by c two, ठीक है। यहाँ पे देखिए हमने क्या कहा था कि a one upon a two अगर मिले does not equal b one by b two हो तो वो क्या कहलाता है, कंसिस्टेंट कहलाता है। क्या कहलाता है, कंसिस्टेंट कहलाता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या है, ये इक्वेशन कंसिस्टेंट है, ये जो दो इक्वेशन दिए गए हैं कौन सा इक्वेशन है, कंसिस्टेंट इक्वेशन है, ठीक है। Question number fourth, question number fourth में भी दो इक्वेशन दे रखे हैं, मतलब ये जितने भी इक्वेशन दिए हुए हैं दो दो इक्वेशन का पेयर दिया वहाँ पे a one a two b one b two c one c two की वैल्यू निकालनी है, और निकालने के बाद उनका रेशियो निकालना है, देखना है कि वो तीनों आपस में इक्वल है कि नहीं है, ठीक है। ये कंडीशंस होता है, ठीक है। आ, अगर दो चीज़ें हैं, दो a one by a two या b one by b two या c one by c two, तो वहाँ पे आ, तीनों चीज़ अगर इक्वल दिखता है तो वहाँ पे कंसिस्टेंट होता है। क्या होता है, कंसिस्टेंट होता है। कैसे देखिए यहाँ पे क्या दे रखा है, दो इक्वेशन यहाँ पे हमने a one a two b one b two c one c two की वैल्यू फाइंड कर ली, ठीक है। A one by a two निकाला ratio, b one by b two का रेशियो निकाला, सी वन बाई सी टू। देखिए तीनों वैल्यू बराबर आ रही है, मतलब वन माइनस का वन बाई टू सबका आ रहा है, ठीक है। माइनस का वन बाई टू आ रहा है तो मतलब ये तीनों क्या है आपस में इक्वल है, इसलिए क्या है कौन से <clears throat> कंसिस्टेंट है, ठीक है। और एक कौन सा इक्वेशन है, कोइंसिडेंट। अभी आप लोगों ने पढ़ा पिछले क्वेश्चन नंबर टू में आप लोगों ने पढ़ा कि कोइंसिडेंट क्या होता है, जब तीनों इक्वल तो वो कोइंसिडेंट लीनियर इक्वेशन कहलाता है, ठीक है। Question number fifth, question number fifth में देखिए यहाँ पे भी सबसे सिंपल सी बात, देखिए यहाँ पे भी हम ए वन निकालेंगे, a two b one b two c one c two, ये सब फाइंड करेंगे, ठीक है। फिर a one by a two का रेशियो, फिर b one by b two का रेशियो, फिर c one by c two का रेशियो, तीनों की वैल्यू देखो सेम आ गई आपकी टू बाई थ्री, मतलब ये तीनों आपस में क्या है, रेशियो बराबर है, मतलब a one by a two equal to b one by b two equal to c one by c two, ठीक है। ये कॉन्सिडेंट कहलाया लीनियर ऑफ इक्वेशन, और ये इक्वेशन जो कहलाता है वो कहलाता है कंसिस्टेंट कहलाता है, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस हम इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर फोर से स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।